आज हम लोग बात करते हैं लोगों की प्रोजेक्ट्स के अंदर। तो क्या-क्या कर सकते हैं, क्या क्या रोल होते हैं एज अ प्रोजेक्ट मैनेजर, आप उनको कैसे मैनेज करोगे, ये सब टीम मैनेजमेंट। आप लोगों को पता ही है, कोई भी बंदा या बंदी अपने आप आपके कहने से काम नहीं करता, उनके अपने ड्राइवर्स होते हैं। तो वो जानेंगे कि कैसे आप मोटिवेट कर सकते हो लोगों को, आजकल क्या लीडरशिप चल रही है, क्या ट्रेंड्स चल रहे हैं, जेन जी, जेन वाई, आप कैसे काम करें सबके साथ। तो हम मोटिवेशनल थ्योरी में बात करेंगे उसके बारे में, बट अभी हम थोड़ी टेक्निकल चीज़ें समझ लेते हैं। टीम बनाने के लिए आपको सबसे पहले प्लान करना पड़ता है। ये एजाइल में भी ज़रूरी है और प्रेडिक्टिव प्रोजेक्ट्स में भी ज़रूरी है। किसका क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा, हाउ हम लोग एक टीम की तरह कैसे बिहेव करेंगे, टीम चार्टर। कई बार क्या होता है कि आप इंडिया आए, इंडिया में आपके पास इंडियन टाइमिंग चलता है मीटिंग के लिए, वो कहीं लिखा नहीं होता, बट वो कल्चर है। ऐसी हर एक टीम का एक कल्चर होता है, हर एक ऑर्गेनाइजेशन का कल्चर होता है। तो टीम चार्टर में अभी मैं अभी आगे करते हैं। तो हम लोग पहले ही डिसाइड करेंगे कि हम लोग किस टाइप की टीम प्लान करना चाहते हैं, क्या-क्या रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, अ, मैं क्या चाहता हूँ कि मेरी टीम कैसे बिहेव करे, और फिर we manage, we plan, we manage, we replan, we manage, we control. तो जनरली एक प्रोजेक्ट के अंदर क्या-क्या रोल्स हो सकते हैं। प्रोजेक्ट मैनेजर होगा डेफिनेटली, स्क्रम मास्टर भी बोल सकते हैं। इधर आई मैंने एजाइल में समझाया कि scrum master project manager manager नहीं है, बट आजकल बहुत सारे लोग और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन स्क्रम मास्टर और प्रोजेक्ट मैनेजर समटाइम्स वो इंटर रिलेटेबल होता है। तो anybody who is in coaching role, जो लीडरशिप रोल में हो, मैनेजर, स्पॉन्सर जो पैसे खर्चा कर रहा है काम कराने के लिए, इंटरनल भी हो सकता है एक्सटर्नल भी, और टीम मेंबर्स जो काम करते हैं, जो वेबसाइट बनाएंगे या जो कंस्ट्रक्शन में काम करेंगे, all of these are team members. So जब हम टीम प्लान करते हैं तो um, कौन किसको रिपोर्ट करेगा, organisation chart, something like this, ये पता होना चाहिए हर एक टीम मेंबर को। अगर आपके टीम मेंबर को पता ही नहीं है कि वो किसको रिपोर्ट करता है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, तो आधा काम तो वहीं बेकार हो गया। मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स देखे हैं जिनमें लोग बहुत मेहनती होते हैं पर उन्हें पता ही नहीं होता उन्हें क्या करना है, तो वो डायरेक्शनलेस हो जाते हैं लोग। ऐसा मत करो, उनको बताओ कि आपका काम क्या है। लोग काम करना चाहते हैं बाय डिफ़ॉल्ट। कई बार कई बार क्या होता है कि प्रोजेक्ट थोड़ा लंबा है, प्रोजेक्ट ओवरनाइट्स का है, टैक्सिंग है, तो ऐसे प्रोजेक्ट में लोग छोड़ सोचते हैं कि वो छोड़ देंगे ये कंपनी को। उसकी बजाय आप उनको रिलीज़ प्लान दो। अगर आप डेवलपर हो, आप कोडिंग में या टेस्टिंग में जाना चाहते हो तो आप कैसे चेंज करो अपना रोल, या आप प्रोजेक्ट से रिलीज़ होना चाहते हो तो कितनी देर में आप रिलीज़ हो सकते हो, तीन महीने, छः महीने। सो प्रोजेक्ट टीम प्लान, आप इंडक्शन प्लान तो करते ही हो कि कब आपको बुलाना है लोगों को, कब आपको एक्वायर करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपका प्रेडिक्टिव प्रोजेक्ट है, उसमें आपको आर्किटेक्ट चाहिए, फिर डेवलपमेंट चाहिए, फिर टेस्टर्स चाहिए, तो आप इधर टेस्टर्स को इंडक्ट करते हो अपने प्रोजेक्ट के अंदर और आर्किटेक्ट को आप रिलीज़ कर दोगे at some point of time. तो रिलीज़ प्लान भी चाहिए होता है और कब चाहिए आपको बंदा आपके प्रोजेक्ट में वो भी चाहिए होता है। क्या क्या ट्रेनिंग्स चाहिए, किस किस को क्या क्या ट्रेनिंग्स दोगे, रिवॉर्ड्स क्या दोगे, हाउ कैसे मोटिवेट करोगे लोगों को, तो रिवॉर्ड्स भी ज़रूरी हैं। टीम चार्टर जो मैं बता रही थी कि आप क्या चाहते हो आपकी टीम कैसे बिहेव करे, तो वैल्यू सिस्टम क्या है हमारा, हम फीडबैक पे ज़्यादा ज़ोर देंगे या हम ओपननेस पे ज़्यादा ज़ोर देंगे, हम चिल्ला के बोलेंगे या हम एक कॉर्नर में जाके बात करेंगे, ओपन डोर पॉलिसी है या पहले कैलेंडर ब्लॉक करना है। तो टीम वैल्यूज़, जैसे बहुत सारे लोग टीम वैल्यूज़, आप सेपिएंट की ऑर्गेनाइजेशन को देखिए, there are values, openness, customer centric, leadership, etcetera etcetera. So what are your team values, आप वो लिखें um, और बताएँ कि हम हमारी टीम ऐसे काम करती है, ये हमारा वैल्यू सिस्टम है। डिसीजन कैसे लेती है as a team, decision making criterias क्या है, रिमेंबर आप कैसे डिसीजन करते हो, यूनैनिमस, मेजॉरिटी, प्लूरैलिटी। सो आपकी टीम का by default decision making criteria क्या होगा। ज़्यादातर लोग मेजॉरिटी रखते हैं मोर देन फिफ्टी परसेंट और प्लूरैलिटी बोलते हैं क्या उसे, याद करो। मीटिंग गाइडलाइंस क्या है, और मीटिंग गाइडलाइंस मतलब अगर एक मिनट भी लेट हुआ तो आपको फ़ाइन लगेगा, या पंद्रह मिनट लेट इज़ एक्सेप्टेबल. तो आपकी मीटिंग गाइडलाइंस क्या है आप लिख दीजिए, सर चिपका दो अपनी, अगर फिज़िकली आप मिल सकते हैं वॉर रूम में, अगर फिज़िकली नहीं मिल रहे तो कम से कम you know it should be somewhere जहाँ पे आपका टीम मिल रही है, उन्हें पता होना चाहिए। जैसे कोई नया बंदा इंडक्ट होता है उसको पता होना चाहिए क्या एक्सेप्टेबल है, GroundRules क्या है, एटसेट्रा। सो GroundRules वो भी लिख दीजिए, GroundRules.
और कैसे आप ओपन डोर पॉलिसी है कम्युनिकेशन की, चिल्ला के बोलेंगे, आराम से बोलेंगे, कॉन्फ्लिक्ट कैसे मैनेज करेंगे, सो ये सब आप लिख सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं। एज I told you कि कौन किसको रिपोर्ट करता है, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, आप कोई भी फॉर्मेट यूज़ कर सकते हैं। रैम एक बहुत अच्छा फॉर्मेट है अगर आपकी टीम मैट्रिक्स टीम हो। मैट्रिक्स टीम में क्या होता है कि आपके फंक्शन मैनेजर्स भी होते हैं और आप प्रोजेक्ट मैनेज कर रहे हो, तो फंक्शन से एक बंदा आ रहा है, यहाँ वाला बंदा ये भी आपके प्रोजेक्ट को रिपोर्ट कर रहा है, ये बंदा इसे भी रिपोर्ट कर रहा है, इसे भी कर रहा है। सो जहाँ कहीं भी ड्यूअल रिपोर्टिंग आती है, लोग जो ड्यूअल या ट्रिपल मैनेजर्स को रिपोर्ट करते हैं वो बड़े कंफ्यूज होते हैं, क्या करें क्या ना करें, and it becomes difficult for them कि क्या प्रायोरिटी प्रायोरिटी पे है, करना क्या है। तो ऐसे टाइम पे आप रेसी चार्ट यूज़ कर सकते हो। What does RACI stand for? R मतलब रिस्पॉन्सिबल, ए अकाउंटेबल, अकाउंटेबल मतलब वो बंदा जो ये काम करेगा, अगर ये काम नहीं हुआ तो इसी को पकड़ा जाएगा। रिस्पॉन्सिबल डूअर्स, जो ये बंदा डेलीगेट कर सकता है रिस्पॉन्सिबल को। सी कंसल्ट किसे करना है, किसकी, हुज एक्सपर्ट, इन्फॉर्म, इन्फॉर्म भी करना होता है लोगों को, तो किस किस को इन्फॉर्म किया जाए, ये रेसी चार्ट के अंदर आते हैं। तो आप एक्टिविटी वाइज कर सकते हो, डब्ल्यू बी एस वाइज कर सकते हो, और वो इजी होता है। आप बोलो कि testing of A B C module, Emma is responsible, Anna can be working under Emma, Mia और बेन, इनको इन्फॉर्मेशन जब भी जो भी कुछ होगा they should be informed, और Ethan should be consulted. So everyone, हर एक को पता है कि उनका रोल क्या है इस, इस डब्ल्यू बी एस आइटम में, इस डिलीवरेबल में। तो आप वो सब डिलीवरेबल भी लिख सकते हो। एक्टिविटी वाइज लिखना है और मॉड्यूलर जाना है तो वो और मॉड्यूलर भी जा सकते हैं आप। सो consensus क्या होता है? Consensus is a decision making process used by a group to reach a decision that everyone can support. अभी आप ग्रुप में काम करते हो, आपको consensus बिल्ड करना होता है। आप कोई भी आइडिया लेके आओगे, ज़रूरी नहीं है सब लोगों को आपका आइडिया पसंद आए, तो आप उस आइडिया के लिए पहले आप उसे थ्रो करोगे, फिर लोगों का वोट लोगे कि कितने लोग किस आइडिया में है, कौन किसको फेवर करता है, किसको नहीं करता। तो जनरली कंसेंसस बिल्डिंग requires a process, कोई टूल्स, मेथडोलॉजी। तो सबसे पहले consensus होता है क्या है, सबको साथ लेके चलना। पर सबको साथ कैसे लेके चला जाए, पहले तो पता करना पड़ेगा कौन हमारे साथ है कौन नहीं है। तो उसके लिए आप पहले consensus फाइंड आउट करने के लिए आप यूज़ कर सकते हो fist of five. Fist of five क्या है, एक टूल है। आप बोलोगे ये मेरा आइडिया है, तो अब हाथ दिखाओ कौ, कौन मेरा आइडिया सपोर्ट करता है कौन नहीं। तो जो खुला हाथ रखेगा आ, मतलब वो आपसे एग्री करता है, ये आपको टोटल सपोर्ट है इन लोगों का। जो बंद हाथ रखेगा मतलब कोई सपोर्ट नहीं है। और इन बिटवीन मतलब हाँ मुझे कुछ प्रॉब्लम है, इसको कर दो, मैं आपको सपोर्ट करता हूँ, बट मेरी एक प्रॉब्लम है, मेरी दो तीन प्रॉब्लम है, मेरी मेजर प्रॉब्लम है, मैं आपको सपोर्ट नहीं करता हूँ। अगर ये दो तीन प्रॉब्लम सॉल्व करोगे, डिस्कस करोगे, तब मैं सोचूंगा कि मैं आपको सपोर्ट करूँ। तो आप फिस्ट ऑफ फाइव यूज़ कर सकते हो consensus अंडरस्टैंड करने के लिए कि कौन कहाँ है, किसके कौन मेरे साथ है। अगर ये बहुत डिफ़िकल्ट है तो आप रोमन वोटिंग भी कर सकते हो। रोमन वोटिंग क्या है? Thumbs up thumbs down, very simple. कौन मेरे साथ है, थम्स अप। किसका मूड सही है, थम्स अप, थम्स डाउन, आज मूड ठीक नहीं है, बात नहीं करना, थम्स डाउन। सो हम लोग मोराल चेक करते थे सेपियन में, thumbs up, how is your morale, thumbs up कर दिया सबने, सबका मोराल अच्छा है। थम्स डाउन मतलब आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझसे बात नहीं करना। कई लोग साइडवेज भी करते हैं। साइडवेज मतलब मैं ठीक ठीक हूँ, not up not down. So that also can be used. So इसको, इस टूल को बोलते हैं रोमन वोटिंग। ये भी बहुत यूज़ होता है, ईजी है, यूज़ कर सकते हैं। एक बार आपने थम्स अप थम्स डाउन कर दिया, बट अगर ये तो तब है जब आपके पास एक चॉइस है, बट अगर चॉइसेस बहुत सारी है तो हम लोग पोलिंग कर सकते हैं। पोलिंग क्या कि चॉइसेस बताओ आपको कौन पसंद है। अम, तो चॉइसेस में अम, वो लोग पोल डालेंगे और फिर डिसीजन कैसे लेंगे? डिसीजन में हम लोग डिसीजन मेकिंग क्राइटेरियाज यूज़ कर सकते हैं कि अब, अब ये वोट हो गया, पोलिंग कर ली, तो what is our decision making process. Process could be voting. Voting में आप करो और बोलो कि जब तक सारे लोग हाँ नहीं बोलते तब तक no decision gonna be made. Unanimous मतलब हर एक को हाँ बोलना है, एक भी बंदा ना बोलेगा डिसीजन के लिए। I will give you an example. Dinner करने बाहर जाना है, आपके सारे घर वाले अगर बोलेंगे हाँ सबको, सबका मन है बाहर जाने का, तो ही आप बाहर जाओगे, वरना एक भी बो, बंदा बोलेगा नहीं मेरा मूड नहीं है, तो ये डिनर कैंसिल हो जाएगा। सो यूनानिमस अगर डिसीजन मेकिंग क्राइटेरिया है तो इसका मतलब हर एक को हाँ बोलना है।
तभी डिसीजन होगा। मेजॉरिटी मतलब अगर पचास परसेंट से ऊपर लोग बोल दें हाँ तो आप डिनर के लिए जाओगे। सो, अगर छः बंदे हैं तीन बोलते हैं हाँ let's go out for dinner majority is your decision making criteria तब आप तीन बंदों के बोलने से भी डिनर के लिए चले जाओगे। प्लूरैलिटी कब यूज़ होती है? जब आपके पास मल्टीपल चॉइस है। तो प्लूरैलिटी मतलब जिसको ज़्यादा सबसे ज़्यादा वोट मिले। जैसे हम लोगों के यहाँ चुनाव होते हैं वही जीत जाता है जिसको थर्टी थ्री परसेंट वोट मिले हैं क्योंकि बाकी वो दस दस परसेंट वोट मिले हैं। सो प्लूरैलिटी मतलब एनी पर्सन जिसको सबसे ज़्यादा एनी चॉइस जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं हो सकता है वो लेस देन फिफ्टी परसेंट भी हो डज नॉट मैटर बट इसमें मोस्ट वोट्स। फिर ऑटोक्रेटिक डिसीजन मेकिंग क्राइटेरिया मतलब ये कंसेंसस से बिल्कुल उल्टा। ऑटोक्रेटिक मतलब कोई एक बंदा बोले मैं डिसाइड कर रहा हूँ चलो बाहर जाते हैं। सो आपकी मदर डिसाइड करती है चलो आज डिनर बाहर खाएंगे autocratic autocratic one person decides. Multi criteria decision making car कौन सी खरीदनी है तो आप माइलेज देखोगे पैसा देखोगे रेंज देखोगे इंटीरियर्स देखोगे तो बहुत सारे क्राइटेरियाज हो जाते हैं। So this is data driven decision making analysis. आप डेटा इकट्ठा करते हो उनको कैलकुलेट करते हो और फिर uh, हर एक को नंबर देते हो और फिर उस नंबर से जिसका नंबर ज़्यादा है वो चॉइस uh, को आप सेलेक्ट करते हो। सो, ये डिसीजन मेकिंग टेबल है one of the decision analysis table जिसके अंदर uh, कैसे कैंडिडेट को सेलेक्ट किया जाता है। तो कैंडिडेट वन कैंडिडेट थ्री कोई ऑर्गेनाइजेशन है वो पहले प्रेजेंटेशन देखेगी skills interviews leadership interviews cultural fitment हर एक के नंबर हैं तो इंटरव्यूअर ने नंबर दे दिए और जिस बंदे के सबसे ज़्यादा नंबर आए वो बंदे को सेलेक्ट कर लिया। So here in this case ये वाला बंदा। सो आप ऐसे भी डेटा ड्रिवन डिसीजन कर सकते हैं। तो करते हैं लेट्स प्ले डिसीजन मेकिंग।